सभी को नमस्कार। यूनिट थ्री कक्षा बारह से आज हम फिर से पुनः शुरू करेंगे धारा का चुंबकीय प्रभाव और चुंबकत्व। मैं रमेश प्रसाद बडोनी, फिजिक्स लेक्चरर। तो जैसे कि आपको पता है, हमने पूर्व सेशन में सीखा था कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर बल क्या होता है। लॉरेंज बल की परिभाषा और लॉरेंज बल का सूत्र हमने डिराइव किया था। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में आवेशित कण की गति कैसे होगी, वृत्ताकार होगी या कोई दूसरी तरह की गति होगी, वो सब हमने ज्ञात किया था। जब आवेशित कण किसी चुंबकीय क्षेत्र के समांतर प्रवेश करता है तब उसकी गति कैसे होती है, ये जाना था। जब आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत प्रवेश करता है तब उसकी गति कैसे होती है, ये भी हमने सीखा था। जब आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में तिरछा प्रवेश करता है तो उसकी गति कैसे होती है, ये भी हमने निकाला था। और आखिर में हमने ये ज्ञात किया था कि संयुक्त वैद्युत तथा चुंबकीय क्षेत्रों में आवेशित कण की गति कैसे हम निकालेंगे, जिससे कि हमने जो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र है उन दोनों में संबंध बताया था, जो प्रकाश की वेलोसिटी के बराबर ज्ञात हुआ था। तो इस पार्ट को आगे बढ़ाने से पहले जो कुछ कीवर्ड्स हैं जो कि आपको याद होने चाहिए, जो कि आपने प्रीवियस में पढ़ लिए हैं, जैसे कि कूलम्स लॉ, इलेक्ट्रिक फील्ड यानी विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र या magnetic field, Maxwell cork screw rule, Maxwell का नियम, right hand screw rule, Biot Savart का नियम, लॉरेंज फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स। तो अब कंटिन्यू करते हैं और आज का जो पाठ में हमारे सीखने के प्रतिफल हैं, यानी जो आज हम सीखेंगे, उनमें सबसे पहले साइक्लोट्रॉन को पढ़ेंगे। साइक्लोट्रॉन कैसे कार्य करता है उसको विस्तृत जानेंगे। चुंबकीय क्षेत्र में रखे कोई धारावाही चालक पर कितना बल लगता है उसे ज्ञात करेंगे। चुंबकीय क्षेत्र में रखे धारावाही चालक पर लगने वाला बल, उसका सूत्र का निर्धारण करेंगे। चुंबकीय बल की दिशा ज्ञात करेंगे। दो लंबे समांतर धारावाही चालक के बीच बल के लिए सूत्र ज्ञात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं साइक्लोट्रॉन। तो साइक्लोट्रॉन आवेशित कणों को उच्च ऊर्जा स्तर पर त्वरित करने का एक यंत्र है। जब आवेशित कण की ऊर्जा में वृद्धि करने के लिए साइक्लोट्रॉन का उपयोग करते हैं तो इसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड को क्लास में पास आ, किया जाता है। साइक्लोट्रॉन में चुंबकीय क्षेत्र में परिक्रमण करने वाले आवेशित कण की परिक्रमण की आवर्ती ऊर्जा पर यह निर्भर करते हैं और चुंबकीय क्षेत्र में परिक्रमण करने वाले आवेशित कण परिक्रमण की आवृत्ति पर निर्भर नहीं करते हैं। साइक्लोट्रॉन का आविष्कार सबसे पहले लॉरेंस और लिविंग ने किया था।
ये आप जैसे देख रहे होंगे कि साइक्लोट्रॉन आपको जर्नली कैसे दिखाई देता है। अब हम साइक्लोट्रॉन की रचना और कार्यविधि को सीखेंगे। तो सबसे पहले अगर आप देख रहे होंगे चित्र में आपको दो डी आकार के D1 और D2 डीज दिख रहे होंगे और इसके अंदर हमारे पास एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया है और जिसकी डायरेक्शन हमने perpendicular to the direction of flowing current दिखाई है। यानी यहाँ पर हाई स्पीड के आयन, उच्च आयन प्राप्त होते हैं जो हाई फ्रीक्वेंसी पर ऑसिलेट होते हैं। तो साइक्लोट्रॉन में अर्धवृत्त आकार के दो सपाट D1 और D2 part है जो अल्प अंतराल में घूमने वाले डीज कहलाते ये डीज लगभग 10 की घात पाँच वोल्ट यानी 10 से 15 मेगाहर्ट्ज उच्च आवृत्ति की प्रत्यावर्ती धारा पर रखे जाते हैं और इन्हें विद्युत रोधी बॉक्स में कम दाब पर ढक दिया जाता है। इस युक्ति में एक प्रबल विद्युत चुंबक के पोल के बीच रखने पर जो तल के लंबवत होता है, इसी के कारण एक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र ये उत्पन्न करते हैं। साइक्लोट्रॉन का सिद्धांत ये 2D के बीच में लगने वाले प्रत्यावर्ती विभवांतर और डी के भीतर आवेशित कण की परिक्रमण आवृत्ति के बराबर होता है, जिसे हम अनुनादी प्रतिबंध कहते हैं, यानी रेजोनेंट कंडीशंस। यानी ये हमें पैदा करनी है रेजोनेंट कंडीशन, तभी जाके हमें पता चलेगा कि उसकी कितनी उच्च आवृत्ति वहाँ पर उत्पन्न हुई है या वो हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर कैसे बनेगा। तो डीज के बीच में रखे जो सोर्स से उत्पन्न धनायन होते हैं वो डी की ओर आकर्षित होते हैं, जो क्षण भर के लिए ऋण विभव पर होता है। तो लंबवत चुंबकीय क्षेत्र के कारण धनायन डीज के भीतर वृत्ताकार पथ पर चलने लगते हैं। आरोपित चुंबकीय क्षेत्र तथा आरोपित वोल्टेज की आवृत्ति को इस प्रकार व्यवस्थित किया जाता है कि जैसे ही आयन या चार्ज डीज के बाहर आता है तो उसकी पोलैरिटी बदल जाती है, यानी उसके ध्रुव बदल जाते हैं। इससे आयन पुनः त्वरित हो जाता है और अधिक वेग से अधिक त्रिज्या के वृत्ताकार पथ में गति करने लगता है। यह घटना अनेकों बार दोहराई जाती है ताकि आवेश डी की परिधि से बाहर न पहुँच जाए, जहाँ एक विक्षेपक प्लेट लगी रहती है जो आयन को उस लक्ष्य की ओर विक्षेपित कर देती है जिससे आयन को टकराना होता है। तो हम कह सकते हैं कि माना कि जो डी है उस पर प्लस क्यू आवेश तथा उसके भीतर जो आवेश है उसका वी वेग से गतिमान है, तो वृत्तीय पाठ या वृत्तीय पथ के लिए चुंबकीय बल एक अभिकेंद्र बल उत्पन्न करेगा और जिसे हम कह सकते हैं F बराबर क्यू वी बी बराबर M V square upon R. ये हमने पहले भी ज्ञात किया है कि सेंट्रिपेटल फोर्स कितना होता है, वो F के बराबर होता है और वही F जो है वो लॉरेंज फोर्स यानी क्यू वी बी के बराबर होता है। तो यहाँ से अगर हम R ज्ञात करेंगे यानी उसकी जो वृत्तीय त्रिज्या होगी वो होगी M V upon Q B.
तो क्योंकि आवेश त्रिज्या पथ पर सतत लगातार बढ़ रही है, इसलिए आयन का कोणीय वेग v बटे r is equal to omega होगा, क्योंकि ओमेगा इज इक्वल टू क्या होता है, v बटे r या v is equal to r omega होता है। तो इस मान को हम यूज कर लेंगे ऊपर वाले समीकरण से, तो ये हो जाएगा हमारे पास omega is equal to Q B बटे एम, जहां पर ओमेगा वहां पर कोणीय वेग है। तो आवेश द्वारा डी के भीतर अर्धवृत्त में जो समय लगेगा वो कितना होगा, टी बराबर पाई आर बटे वी. पाई आर हमने यहाँ पे क्यों लिया, क्योंकि अर्धवृत्त है। तो ये हो जाएगा हमारे पास, अगर हम इस v का मान यूज करेंगे तो ये t बराबर हो जाएगा हमारे पास पाई एम बटे क्यू बी। तो समय आवेश की चाल पर निर्भर नहीं करता, जबकि एक डी से दूसरे डी तक जाने में त्रिज्या लगातार बढ़ती है, परंतु यहाँ पर समय स्थिर रहेगा, समान रहेगा। तो हम कह सकते हैं कि हाफ साइकिल के लिए यानी हाफ डी के लिए T by two is equal to T अगर ले लें तो इसका मान हो जाएगा टी बराबर स्मॉल टी बराबर टू पाई वी बटे M V upon Q B. तो ये टी बराबर हो जाएगा टू पाई एम बटे क्यू बी। अनुनाद की स्थिति में या अनुनाद उत्पन्न करने की स्थिति में प्रत्यावर्ती विभव की जो आवृत्ति होगी वो न्यू बराबर न्यू नॉट होगी, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी। तो उसका मान यहाँ पर अगर हम यूज कर लेंगे तो यहाँ पर v बराबर, क्योंकि हमने पता है ये वन अपॉन टू टी, तो ये बराबर हमने ज्ञात किया है Q B upon two pi M. तो ये हमारे पास nu naught is equal to हो जाएगा क्यू बी बटे टू पाई एम। तो हम कह सकते हैं कि इसी प्रकार से डी की त्रिज्या यदि आर ले लें तो आयन का अधिकतम वेग v बराबर क्यू आर बी बटे एम होगा, और या क्यू आर बी बटे एम, आर कैपिटल ले लिया अगर वो मैक्सिमम त्रिज्या हमने ले ली तो उसके लिए जो वी का मान होगा अधिकतम वेग वो क्यू आर बी बटे एम होगा, अर्थात जो मैक्सिमम वेलोसिटी होगी वो क्यू आर बी बटे एम के होगी। आ, मशीन से निकलते त्वरित आयन या इस साइक्लोट्रॉन से जो त्वरित आयन निकलेंगे उनके लिए गतिज ऊर्जा भी हम ज्ञात कर सकते हैं। तो गतिज ऊर्जा क्योंकि हमें v पता है, वी मैक्सिमम हमारा आया क्यू बी आर बटे एम, तो एनर्जी का फॉर्मूला हमें पता है के बराबर one upon two M V square, यानी वी मैक्सिमम यहाँ पे ले लिया अधिकतम गतिज ऊर्जा के लिए। तो इस मान को यूज करेंगे तो के बराबर हो गया Q square B square R square बटे टू एम। तो हम कह सकते हैं कि आयन द्वारा प्रति चक्कर प्राप्त ऊर्जा अगर हम उसे इलेक्ट्रिक फील्ड के हिसाब से ज्ञात करें तो यदि डी के बीच इलेक्ट्रिक फील्ड का विभव V है तो एक चक्कर में वो जो ऊर्जा प्राप्त करेगा वो क्यू भी प्राप्त करेगा, जहाँ क्यू आयन है और वी क्या है वो उसका मध्य पोटेंशियल डिफरेंस है। तो क्योंकि आयन यहाँ पर विद्युत क्षेत्र को दो बार क्रॉस करता है इसलिए जो कुल प्राप्त ऊर्जा होगी वो टू क्यू वी होगी, यानी जस्ट डबल होगा, क्योंकि यहाँ पर दो डीज हैं, दो डीज से जो उसके लगातार ऊर्जा मिलेगी वो आ, हमने कहा कि एक चक्कर में प्राप्त ऊर्जा क्यू वी होती है, तो दो बार जब वो क्रॉस करेगा तो प्राप्त ऊर्जा क्या हो जाएगी टू क्यू वी।
अब यदि वो एन चक्कर लगा रहा है, यानी कई चक्कर लगा रहा है तो एन नंबर ऑफ़ राउंड्स के लिए जो ऊर्जा का मान होगा वो टू एन क्यू वी के होगा। अब जो यहाँ पर गतिज ऊर्जा होगी वो one upon two M V square maximum, ये बराबर हो जाएगी हमारे पास, पीछे हमने ज्ञात किया था Q square B square R square बटे टू एम, और यही ऊर्जा बराबर हो जाएगी टू एन क्यू वी के। यानी यहाँ पर जो कुल प्राप्त ऊर्जा होगी आयनों का विद्युत क्षेत्र में जो प्राप्त ऊर्जा है वो गतिज ऊर्जा के बराबर होगी। तो यहाँ पर हम इस साइक्लोट्रॉन में जो हमने पढ़ा है तो साथ ही साथ हम ये भी देख लेते हैं कि इसकी अपनी कुछ लिमिटेशंस भी हैं कि ये कब जो है आ, किस जगह पर ये आ, हमें कार्य करने में आ, कुछ सीमाओं के अंदर रखता है। तो जैसे सबसे पहले साइक्लोट्रॉन से निकलने वाले आयन की ऊर्जा हमेशा सीमित होती है, क्योंकि वेग के साथ कणों के द्रव्यमान में भी परिवर्तन होता है। तो जैसे कि हमें ये सूत्र पता है m is equal to M naught upon under root one minus V square upon C square. तो इस फॉर्मूले का हम यूज़ कर लेंगे तो यहाँ पर ये हो जाएगा हमारे पास m बराबर M naught upon under root one minus nu square upon C square. अब मान लेते हैं कि अगर एम नॉट कण का रेस्ट मास है तो एम कण का द्रव्यमान पर जब वेग v होगा तो उस समय जो प्रकाश की चाल होगी वो c होगी। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो साइक्लोट्रॉन से निकलने वालों के जो वेग है या उनका जो आयनों की जो ऊर्जा है वो एक लिमिट तक ही रहेगी, क्योंकि सारे मान कांस्टेंट हैं। M कांस्टेंट है, c कांस्टेंट है, अगर v को हमने कांस्टेंट कर लिया तो ये मान कांस्टेंट आएगा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन साइक्लोट्रॉन में एक सीमित ऊर्जा पैदा करते हैं। इसी तरह से इसकी दूसरी सीमा है कि इलेक्ट्रॉन साइक्लोट्रॉन में त्वरित नहीं होते, अर्थात इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कम होता है और ये तुरंत ही अधिकतम वेग प्राप्त कर लेते हैं। अब हम पता करते हैं कि साइक्लोट्रॉन को हम कहाँ कहाँ यूज़ करेंगे, कहाँ कहाँ साइक्लोट्रॉन का यूज हो सकता है। तो सबसे ज़्यादा इसका यूज़ नाभिकीय अभिक्रियाओं में उच्च ऊर्जा के कणों को प्राप्त करने में किया जाता है। इसी तरह से उच्च ऊर्जा के कणों को उत्पन्न करने में, यानी अगर आपको हाई एनर्जी पार्टिकल प्रोड्यूस करने हैं तो साइक्लोट्रॉन आपको ज़रूरत पड़ेगी, इसका यूज़ ऑसिलेटर की तरह होता है। इसी तरह से आयनों को ठोस के साथ इम्प्लांट करने में, यदि आप किसी आयन को किसी सॉलिड के साथ मिक्स करना चाहते हैं, इम्प्लांट करना चाहते हैं, तो भी साइक्लोट्रॉन का यूज़ करेंगे। इसी प्रकार से नाभिकीय मेडिसिन्स और रिसर्च में साइक्लोट्रॉन का अधिकतम यूज़ होता है। अब हम बात करेंगे चुंबकीय क्षेत्र के कारण किसी धारावाही चालक पर बल।
तो जैसे कि हमने पीछे भी ज्ञात किया था कि यदि किसी चुंबकीय क्षेत्र में यानी किसी मैग्नेटिक पोल के बीच में हम किसी वायर को या किसी रॉड को रख दें तो वह एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगी जो फोर्स उस धारावाही चालक के परपेंडिकुलर होगा। यानी यदि हम चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक को इस प्रकार रखें कि चालक में लगने वाला बल चुंबकीय क्षेत्र तथा धारा के लंबवत हो, तो वहाँ पर हम इसे सिंपल समझ सकते हैं कि ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, यानी विद्युत क्षेत्र, करंट और उस पर लगने वाला बल एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। लॉरेंज फोर्स में भी हमने पढ़ा था। तो यदि चुंबक के उत्तर और दक्षिणी ध्रुव के बीच किसी धारावाही तार को रखा जाए तो लंबवत बल जो उसने अनुभव किया है उसको हम ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर भी हमने दिखाया है कि एक छड़ को किसी चुंबकीय क्षेत्र के बीच में रखा है तो उसमें जो प्रभावित धारा है वो चुंबकीय क्षेत्र के क्रॉस में है, यानी लंबवत है। तो क्योंकि हम ये कह सकते हैं ये तार जो है आ, कोई फोर्स एक्सपीरियंस करेगा तो ये डेफिनेटली कोई मोमेंट करता है, तो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत यह तार एक बल अनुभव करता है, यानी ये तार अपने जगह से उठता है। और इस बल को हम आ, जो है लॉरेंज फोर्स से भी ज्ञात कर सकते हैं और इसकी डायरेक्शन जो है हम फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम से ज्ञात कर सकते हैं या दाएँ हथेली का जो नियम है उससे हम ज्ञात कर सकते हैं। ये हमने पूर्व के अध्याय में भी पढ़ा है। तो अब हम कह सकते हैं कि धारावाही चालक पर चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाला जो बल है वो जब किसी धारावाही चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है तो वास्तव में जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है वो जब गति प्राप्त करते हैं तो किसी बैटरी सोर्स से जोड़ने पर चालक में विद्यमान आवेश एक अनुगमन वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी प्राप्त करते हैं। इस कारण जो विद्युत धारा का मान होता है वो चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाले बल के मान से भी हम ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसे कि हमें पता है कि F is equal to Q V B sine theta होता है, ये हमने पीछे पढ़ा है। और अगर थीटा 90 डिग्री है, क्योंकि हम कह रहे हैं वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो उस समय ये F is equal to Q V B हो जाएगा। अब ऐसी स्थिति में यदि हम धारावाही चालक की लंबाई L मान लें और उसका अनुप्रस्थ क्षेत्रफल A मान लें, तो चालक में बहने वाली जो धारा I है वो प्रति एकांक क्षेत्रफल पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या N लेते हुए हम ज्ञात कर सकते हैं, जैसे कि हमने पहले भी किसी चालक में बहने वाले इलेक्ट्रॉनों का ड्रिफ्ट वेलोसिटी के कारण करंट का मान ज्ञात किया था। तो वो हो जाएगा I बराबर N E A V D. V D के यहाँ पर drift velocity, N number of electrons है और E उस आवेश का मान है और A उसका अनुप्रस्थ क्षेत्रफल है। तो हम इसको लिख सकते हैं F बराबर Q V B sine theta. अब हम प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाला बल, यानी हर इलेक्ट्रॉन पर कितना बल वो महसूस करेगा वो भी ज्ञात कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने पढ़ लिया कि F is equal to E V D B sine theta, V की जगह वी डी यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी वहाँ पर होगी। तो पूरे चालक में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या हमारी कितनी होगी, N A capital L capital, यानी वो उसकी लंबाई है, चालक की लंबाई ए उसका अनुप्रस्थ क्षेत्रफल है। तो पूरे चालक पर जो लगने वाला बल होगा वो होगा F बराबर E V D B sine theta N A L. अब यदि I बराबर N E A V D है, जैसे कि हमने निकाला हुआ है, तो हम कह सकते हैं F बराबर I B L sine theta के होगा। अब हम यहाँ पर कंडीशन ले लेते हैं कि यदि जो है थीटा ज़ीरो है तो वहाँ पर F ज़ीरो होगा, क्योंकि साइन ज़ीरो ज़ीरो होगा तो F is equal to I B L sine zero, तो ये पूरा मान ज़ीरो होगा। इसी तरह से थीटा अगर ज़ीरो है या 180 है तब भी F का मान ज़ीरो होगा। तो थीटा 90 डिग्री पर रखने पर F is equal to I B L sine 90, तो ये बराबर हो जाएगा आई बी एल। तो F is equal to I B L यानी मैक्सिमम जो फोर्स होगा वो F is equal to I B L होगा, यानी थीटा 90 डिग्री होने पर ही जो बल है वो लंबवत बल का मान अधिकतम होगा आई बी एल। तो यदि किसी चालक के लिए अगर हम मान लें कि धारा एक एम्पियर है और उस चालक की लंबाई एक मीटर है और उस चालक पर जो लंबवत फोर्स है थोड़ी देर के लिए हम कह दें कि वो वन न्यूटन है, तो ऐसी स्थिति में B का मान वन टेस्ला होगा, यानी फोर्स जो है वो वन लेने पर, करंट वन लेने पर, लंबाई वन मीटर लेने पर जो B है वो वन टेस्ला होगा। यानी यहाँ से हम चुंबकीय क्षेत्र की परिभाषा भी ज्ञात कर सकते हैं। तो यदि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के लंबवत एक मीटर लंबे चालक में एक एम्पियर धारा प्रभावित करें तो चालक पर एक न्यूटन बल लगने की स्थिति में चुंबकीय क्षेत्र का मान एक टेस्ला होगा। अब हम नया आर्टिकल शुरू करेंगे, समांतर धारावाही तारों के बीच लगने वाला बल। तो जब किसी तार में धारा प्रभावित की जाती है तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये जैसे कि हमें पता है, हमने पीछे के एक्सपेरिमेंट में भी देखा। तो मान लीजिए हमारे पास यहाँ पर दो समांतर धारावाही चालक है और उनमें I A I B current pass हो रही है। तो यदि हम किसी चालक के समीप एक दूसरा धारावाही चालक रखते हैं तो पहला चालक से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र दूसरे पर एक बल उत्पन्न करेगा, या पहला धारावाही चालक दूसरे धारावाही चालक से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के कारण एक बल का अनुभव करेगा। इससे स्पष्ट है कि दो पास में रखे धारावाही चालकों के बीच चुंबकीय क्षेत्र पारस्परिक क्रिया के कारण एक दूसरे पर बल आरोपित करते हैं।
यानी कि यदि दो सीधे लंबे तार जो निर्वात में रखे गए हैं और इन तारों में विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है तो यह एक दूसरे पे बल आरोपित करते हैं। यानी जब तारों में विद्युत धारा एक दिशा में बहेगी तो ये एक दूसरे को आकर्षित करेंगे और यदि विद्युत धारा विपरीत दिशा में होगी तो ये एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। तो मान लेते हैं कि हम चालक ए में विद्युत धारा के कारण चालक बी में चुंबकीय क्षेत्र पैदा होता है तो हम कह सकते हैं कि बी बराबर mu naught I A upon two pi D. D क्या है? दो चालकों के बीच की दूरी है। तो जब धारा क्षैतिज दिशा में हो तब चुंबकीय क्षेत्र नीचे की ओर होगा। चालक बी एक चुंबकीय बल का अनुभव करेगा, अर्थात एल लंबाई के चालक बी पर लगने वाला जो बल है वो होगा एफ बी ए बराबर I B L B A. यानी हम क्या कर रहे हैं, यानी हम ये ज्ञात कर रहे हैं कि बी पर ए के कारण कितना बल लगेगा। तो हम यहाँ पर ये मान रख देंगे तो ये हो जाएगा एफ बी ए बराबर mu naught I A I B upon two pi D into capital L. L वहाँ पर वो चालक की लंबाई है जो बी चालक है। इसी तरह से यहाँ पर जो बल की दिशा होगी वो चालक ए की ओर होगी, यानी वो उसके लंबवत होगी। इसी तरह से हम ज्ञात कर सकते हैं कि यदि चालक बी में आई बी धारा प्रभावित हो रही हो तो जो चुंबकीय क्षेत्र है वो बी बी बराबर mu naught I B upon two pi D same ऐसे होगा। तो यहाँ पर इसी चालक में यदि हम कह लें कि ए की भी लंबाई एल है तो उसके कारण जो चुंबकीय क्षेत्र पैदा होगा वो बी बी होगा। तो हम उसे कह सकते हैं F A B is equal to I A L B B. तो इसका मान भी हमारे पास हो जाएगा mu naught I A I B upon two pi D into L, यानी ये दोनों ही समान आएंगे। तो दोनों बल का मान समान होने की स्थिति में सिर्फ अंतर है कि ये एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगे, क्योंकि धारा समान दिशा में प्रवाहित हो रही है। तो एफ बी ए बराबर माइनस एफ ए बी हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि यदि चालक में आई बी और आई ए का मान आई के बराबर है, यानी करंट का मान अगर हमने सेम मान लिया, दोनों करंट बराबर हैं, तो उस स्थिति में जो एफ अपॉन एल होगा तो वो हो जाएगा mu naught upon four pi I A I B upon D, यानी फोर्स पर यूनिट लेंथ का जो मान होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा mu naught four pi into I A I B upon D. अब क्योंकि आई ए आई बी समान है तो ये हो जाएगा F upon L mu naught I square upon four pi D. अब हम कह सकते हैं यदि इसी प्रकार चालक की लंबाई हमने एल बराबर वन ले ली और डी का मान भी हमने दोनों के बीच की दूरी वन मीटर ले लिया और धारा मान लीजिए एक एम्पेयर के बराबर है, तो ऐसी स्थिति में जो फोर्स होगा वो होगा two into ten power minus seven मीटर पर सेकंड। यानी ये मान अगर आप रखेंगे तो mu naught upon four pi का जो मान होता है वो two into ten power minus seven newton per metre होता है। अब हम कह सकते हैं कि एम एक एम्पियर वह विद्युत धारा है जो निर्वात में परस्पर एक मीटर की दूरी पर रखे दो चालक जो समांतर में हैं, उनके प्रत्येक तार के प्रति एकांक लंबाई पर जो बल होता है वो दो गुणा दस की घात माइनस सेवन न्यूटन के बराबर होता है।